मुझा जब अगराव शामली में मी जब अर्संगार हुआ उस बड़ी हिंसा के पहले भी ऐसी छोटी-मोटी घटनाय बहुत हुए थी छोटे-मोटे दंगे, छोटे-मोटी सांतताय घटनाय देखे, बिछले चार सालों में बश्चन मतर्पुदेश में कई सैंकडों ऐसी घटनाय हुई है, हिंसा की घटनाय हुई है, कभी धर्म के नाम पर तो कभी जाती के लाँ पर इनी छोटी घटनायों की मज़ह से कही नकाई, मेरे खियाल से एक बड़ी हिंसा के लिए समीन तयात होती है जूटी वीडियो जिसमें सामतना एक हिंसा फेलाने की कोशिश है, जातिय हिंसा फेलाने की कोशिश है WhatsApp और बाखी social media पर भी बहुत भारी मात्रा पर फेलाए जाने है और यह बहुत नियोजित तरीके से हो रहा है, यह बिलकुल नफरत की फैक्टरीज है मतलब नफरत का उद्योग हो रहा है यहापर Ground Zero कर एक ऐसी संस्था, एक ऐसा फिल्म और मीडिया कलेक्टिब Ground Zero पर हमको स्थापद करने की ज़रूरत है और यही है चल चत्राप्ता, जो आज दिल्ली से नहीं, किसी बड़े शेहर से नहीं उपरेट कर रहा है लेकिन वहीं Ground Zero पर पश्चे मुतर प्रदेश एक फिल्म और मीडिया कलेक्टिब चलाने की हमारी कोशिश है पिछले एक साल में हमारे बहुती सीमित संसाद्रों में हमने तीन डॉक्यमें फिल्में बनाई है उसी के साथ साथ जो जाती है हिंसा इतनी हो दिया पश्चे मुतर प्रदेश में उसके बारे में लगातार चल चत्रव भ्यार ने उसको सामने लाने में कुछ अंतक सफल रहे है किसानों, मजदूरों, महलाओं पर अनेक रूप से आर्थिक और समाजिक शोषण हो रहा है सिर्फ हिंसा या उत्पीडर की बात नहीं है उसके खिलाफ एक प्रतिरोध भी है चोटे से चोटे गाउं या कजबे में परतिरोध हो रहा है और वहां से लेकर जंतर मंतर तक हर जगह यह प्रतिरोध की कहानियां हम सामने लाने में कुछ हब तक सफर नहीं है हमारा एक बहुत प्रमुख काम जो है चल्चतर अभ्यान का वो यह है कि स्थानी अस्तर जो नौजमान है उनको भी फिल्म और वीडियो बनाने की ट्रेनिंग उनके सामने उनको जो मुद्धे एफेक्ट रते हैं उन पर वो खुद फिल्में या वीडियो बनाए है कि अचाने के पैलाने काूं कि जोई इस यह करते हैं में हमारी इक वीडियो एगी कि खांतर करते हैं कोई भी योगदान बड़ा या छोटा नहीं हो जरूरी ये है कि आपके योगदान से भविश्य के मीडिया लीडर्स तयार हो रहे हैं हमारे अभ्यान से जुणे जलचत्र अभ्यान की मदब करें कर दो जाओना जाओना लीडर्स तयार हो रहे हैं